omshanti. 18 सितंबर के शिवदान सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं, बालक सो मालिकपन की स्मृति से सर्व खजानों को अपना बनाने वाले स्वराज्य अधिकारी भवा। इस समय आप बच्चे सिर्फ बालक नहीं हो, लेकिन बालक सो मालिक हो। परमात्मा के बच्चे बन गए बालक, तो फिर उनकी सारी मिल्कियत के या प्रॉपर्टी के या संपत्ति के मालिक भी हो गए। एक स्वराज्य अधिकारी मालिक, सबसे पहले हमें क्या मिल जाता है? सेल्फ कंट्रोल मिल जाता है, फाइव सेंसेस के ऊपर कंट्रोल मिल जाता है, और साथ ही साथ मन, बुद्धि और संस्कारों के ऊपर भी हमारा कंट्रोल आना शुरू होता है जैसे ही हम परमात्मा के बच्चे बनते हैं और उनसे हम योग लगाते हैं। और दूसरा, बाप के वर्षे के मालिक। जब स्वराज्य अधिकारी हो तो स्व की सर्व कर्मेंद्रियां ऑर्डर प्रमाण हो। स्वराज्य का अधिकारी मतलब सारी जो मन बुद्धि संस्कार हैं वो इतने कंट्रोल में हो कि हमारे फाइव सेंसेस भी हमारे कंट्रोल के अनुसार चलें। लेकिन समय प्रति समय मालिकपन की स्मृति को भूलकर वश में करने वाला यह मन है, इसलिए बाप का मंत्र है मन मना भव। तो मन क्या करता है? चारों तरफ भागना शुरू करता है, खुशी, आनंद, प्रेम ढूंढना शुरू करता है व्यक्तियों में, वस्तुओं में, तो भटकना शुरू कर देता है। इसलिए परमात्मा कहते हैं कि वो भटकन को हटाने से मन को फिर से अपने वश में करने के लिए मन मना भव, मन को मनाओ और एक भगवान में लगाओ। मन मना भव, मन मना भव रहने से किसी भी व्यर्थ बात का प्रभाव नहीं पड़ेगा और सर्व खजाने अपने अनुभव होंगे। खजाने क्या हैं? सुख, शांति, प्रेम, आनंद, शक्ति, ज्ञान, समय, श्वास, संकल्प, ये सब कुछ खजाने हमें मिलने शुरू हो जाते हैं। सांसें बढ़नी शुरू हो जाती हैं, मतलब कि आपकी लाइफ लंबी हो जाती है। और साथ ही साथ परमात्मा कहते हैं कि मन मना भव करने के लिए अपने मन को मनाना बहुत ज़रूरी है। तो अपने आप से बातें करना बहुत ज़रूरी है। अपने आप को कहो कि बाबा को याद करो, अपने आप को कहो कि अपने आप को आत्मा समझो। तो ये करने से, प्रैक्टिस करने से मन हमारी बात मानना शुरू कर देता है। omshanti.